हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं वेलकम करता हूं आपका Ujjawal sir physics पर। तो न्यूमेरिकल करे थे लास्ट क्लास में हमने पोटेंशियल के, कुछ न्यूमेरिकल और कराऊंगा दोस्तों, आगे बढ़ेंगे फिर और फिर हम नेक्स्ट कंसेप्ट सीखेंगे। तो कुछ न्यूमेरिकल और हैं वे और करा देता हूं ताकि आपका कंसेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो थोड़ा सा ध्यान से देखें, हम यहाँ पर बात करते हैं कि क्या है भाई, एक इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखी है आपको इस तरीके से, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, ध्यान से करो भाई, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है और उसके अंदर अलग-अलग पॉइंट दे रखे हैं, इस तरीके से पॉइंट दे रखे हैं भाई, यहाँ पर कुछ पॉइंट आपको दे रखे हैं। तो इस तरीके से उसने तीन पॉइंट दे रखे हैं, एक पॉइंट का नाम है ए, एक पॉइंट का नाम बी, एक पॉइंट का नाम सी। वो कहता है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो है उसकी वैल्यू दे रखी है भाई 300 न्यूटन पर कूलाम। वो कहता है कि एक चार्ज को, वो पहले पार्ट में पूछता what is the potential difference between A B, दूसरे पार्ट में पूछता what is the potential difference between B C and what is the potential difference between A C. ये तीन पार्ट आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। सेम सवाल है, बस थोड़ा सा आपको सब्र के साथ सीखना है, ध्यान से करो। जैसा हमने पहला सवाल करा था वैसा ही क्वेश्चन है। एक चीज और पूछ लेता है, what is the work done, आखिरी पार्ट में पूछ लेता है डी में, what is the work done in moving a Q naught charge की बजाय अब की बार कह रहा है a alpha particle, alpha particle from A to B and B to C. अच्छा सवाल है भाई बहुत, ठीक है, ध्यान से आप लोग करें तो बहुत बेहतरीन सवाल है ये, आप ध्यान से लोगों करें इसको। तो पहले वी ए बी की बात होगी। वी ए बी का मतलब क्या होगा आप जानते हैं, ये होगा D V A B, difference पूछा है, what is the voltage difference between A B, what is the voltage difference B C, इस तरीके का सवाल है ए सी। तो ए बी क्या होगा, आप कहोगे sir V A minus V B हो जाएगा। हम जानते हैं एक बात कि ई होता है D V by डी एक्स होता है। तो ये क्या आ जाएगा आप बताओ, आप कहोगे ई डी एक्स आ जाएगा, ई डी एक्स आ जाएगा। अब जरा देखो क्या बात है भाई, यहाँ तो बड़ा आसान हो गया डी ए वी बी। अगर आप देखें तो इसकी एक्स में लोकेशन क्या है, चार, इसकी एक्स में लोकेशन क्या है, चार। तो क्या दोस्तों, क्या दोस्तों मेरे को एक बात बताओ, वी ए वी बी के बराबर होगा या नहीं होगा? आप कहोगे सर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होगी ये चीज़, तो इस बात को तो कोई भी बता सकता है कि वी ए वी बी के बराबर होगा, डेफिनेट है भाई ये बात तो। तो ये वी के लिख लिया। अब डी वी ए बी जो है अगर आप देखें तो वो तो आ चुका है, वी माइनस वी कितना आ गया, ज़ीरो। हमें फॉर्मूला अप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर बी सी की बात करी जाए, डी वी बी सी, अगर बी सी की बात करी जाए तो वो होगा V B minus V C. अगर देखा जाए तो वी बी बड़ा है, वी सी छोटा है। क्यों? क्योंकि field is always in the decreasing direction of potential. E D X लिख लिया दोस्तों। यहां अगर आप आएंगे तो ई की वैल्यू क्या है, आप कहोगे तीन सौ, और डी एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स कितना चेंज हुआ, देखो चार वो और तीन वो, इसके चक्कर में मत पड़ना कि वहां नेगेटिव लगा है, चार में से तीन घटाना, नहीं नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं है। जो डिस्टेंस बनता वो लेना होता है इसमें, ऐसा नहीं होता डिस्टेंस पॉजिटिव लिया जाएगा, यहाँ नेगेटिव नहीं हो सकता डिस्टेंस, क्योंकि आप बी से सी गए वो नेगेटिव नहीं आ सकती सेंस। तो यहाँ पर डिस्टेंस आया भाई चार और तीन सात, और ये बी सी आ गया आपका इक्कीस सौ वोल्ट। क्यों पॉजिटिव आया? क्योंकि बी बड़ा है और सी छोटा है, ठीक है। तो ये बी सी आ गया, तो ये बी सी आ गया। अगर बी सी आ गया तो ए सी और निकालना है, तो डी वी ए सी आपसे पूछा जाए तो क्या होगा, आप कहोगे वी ए में से वी सी घटा दो सर, ये आ जाएगा, है ना। वी ए में से वी सी घटा दो और ई डी एक्स लगा दो, ई डी एक्स लगा दो। ध्यान दो अगर तो वी ए सी निकालना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बी सी निकालना बहुत आसान है। तो हम डायरेक्ट क्या निकालेंगे दोस्तों, हम निकालेंगे सीधा का सीधा, सिंपल है। हम कोशिश करेंगे कि हम निकालें क्या, बी सी, ठीक है, क्योंकि ए का और बी का पोटेंशियल सेम है। हम कहेंगे कि वी ए बिल्कुल साफ यहाँ पर बताया हमने कि वी बी के बराबर है, तो अगर वी बी के बराबर है तो क्या डी वी ए सी को आप V B minus V C कह सकते हो या नहीं कह सकते? बिल्कुल कह सकते हो। और V B minus V C अभी अभी कैलकुलेट करा था, वी बी बड़ा था वी सी छोटा था, अब भी वही बात आई, तो आप कहोगे 2100 वोल्ट पॉजिटिव का आ गया। बिल्कुल वही सेम सवाल था, सेम तरीके से हो गया। अब आखिरी पार्ट में आते हैं जो अच्छा पार्ट है, डी पार्ट। वो कहता है कैलकुलेट द वर्क डन। क्या निकालना दोस्तों? वर्क डन निकालना है। तो वर्क क्या होता है? पोटेंशियल होता है, पोटेंशियल इनटू चार्ज होता है, या फिर पोटेंशियल होता है work done per unit charge. तो अगर वर्क निकालें तो वर्क हो जाएगा वोल्टेज इनटू क्यू। अब ये वोल्टेज निकालनी है, वो कहता है ए बी का वर्क निकालना है भाई। व्हाट, uh, वो कहता है what is the work done in moving a particle from A to B, B to C और बी टू सी। ओके, तो यहाँ पर जो डी वी होगा वो क्या होगा दोस्तों, ये बताओ आप मेरे को। आप कहोगे सर जो डी वी होगा ना, कई बच्चे सोचते हैं हर बार जीरो आएगा, डी वी होगा ए सी। क्यों? क्योंकि वो डिपेंड करता है इनिशियल टू फाइनल। भाई मुंबई से पटना गई, पटना से कहाँ गई, दिल्ली गई, बहुत जगह गई, लेकिन इनिशियल क्या था और फाइनल क्या था, बात बस ये थी। तो इनिशियल और फाइनल की बात होगी और किसी की बात नहीं होगी। ये इनिशियल पॉइंट, ये फाइनल पॉइंट। ओके, और चार्ज क्या होगा? अल्फा। तो यार अल्फा की तो बात करनी पड़ेगी। अल्फा होता क्या है? बच्चा बच्चा जानता है, हीलियम होता है, फोर टू आइसोटोप होता है। टू क्या होते हैं उसके अंदर? प्रोटॉन्स होते हैं, है ना। तो दो प्रोटॉन्स होते हैं। अगर चार्ज निकाला जाए तो चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है? Positive negative N E. Charge निकाला जाए तो कितने हैं? दो हैं। ई क्या है? 1.6 गुणा दस की पावर माइनस नाइनटीन। तो ये आ गया क्यू थ्री पॉइंट टू इंटू दस की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम्ब। ये हमारा चार्ज आ गया। ओके, तो अब वर्क निकालते हैं। वर्क कैसे निकलेगा? आप कहोगे सर वर्क निकलेगा, ये वाली वैल्यू पुट कर लो। एसी हमने पहले ही कैलकुलेट कर रखा है, कितना है? 2100 वोल्ट। 2100 वोल्ट का झटका, ठीक है, और इंटू चार्ज 3.2 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। ये मल्टीप्लाई करते ही हमारा आंसर आ जाएगा। ये आया तिरसठ और ये मल्टीप्लाई करोगे तो बयालीस, तो सिक्स सेवन पॉइंट टू और इंटू दस की पावर कितना, ये दो घटा दो, दस की पावर माइनस सत्रह, ये जूल हमारा वर्क होगा।
तो बड़ा आसान था भाई ये तो सवाल हमने कर लिया। ये ना सोचें कि हर हालत में जीरो ही वर्क आएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता। आपको सवाल को समझना पड़ेगा, ढंग से सवाल समझोगे तो ढंग का आंसर आएगा, सवाल को ढंग से समझोगे नहीं तो आपका आंसर कभी ठीक नहीं आएगा। और करते हैं, एक सवाल और करवाता हूं, ध्यान से देखो भाई, बेहतरीन सवाल है। हम आज इसके सारे सवाल कर देंगे जितने भी पूछे जाते हैं, जितने भी टाइप के मेडिकल IIT में जो आते हैं वे अलग से करवा दूंगा। ध्यान से कर लो बस, आप सब्र के साथ सीखें, करते हैं। एक और दोस्तों बहुत अच्छा सवाल आता है, उसकी बात करते हैं। एक इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखी है, क्या दे रखी है भाई? यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। In a uniform electric field of, यहां पर देखें आप, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है दोस्तों, पाँच गुणा दस की पावर पाँच न्यूटन पर कूलाम दे रखी है, ठीक है। वो कहता है तीन पॉइंट है, ए बी और सी, इस तरीके से तीन पॉइंट दे रखे हैं। वो कहता है यहां से यहां तक की दूरी दे दी आपको, पाँच दे दी, पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर ही है भाई, चार सेंटीमीटर दे दी ये वाली दूरी। वो कहता है what is the potential difference, what is the work done करते हैं, what is the work done in moving a positron, positron from, from A to C, A to C work करने पर A to C and C to B. वो कहता है कि हमें क्या निकालना भाई, वर्क डन कैलकुलेट करना है इस मूवमेंट का। तो अगर आप वर्क डन निकालना चाहते हैं तो आपको ढंग से सवाल को करना पड़ेगा। जो निकालना है उसके पीछे पड़ जाओ, हाथ धोकर, हाथ धोकर पीछे पड़ जाओगे तो सारे जवाब मिल जाएंगे। पोटेंशियल होता है work done per unit charge, बच्चा बच्चा जानता है। अगर वर्क निकाला जाए तो पोटेंशियल इनटू चार्ज हो जाता है। चार्ज हमें पता लग गया पॉजिट्रॉन है जिसकी वैल्यू होती है एक पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन जितनी, दस की पावर माइनस नाइनटीन। वर्क आने ही वाला है। डीवी और पता लग गया तो बात बन जाएगी, डीवी को ढूंढ लिया तो बात बन जाएगी। ए टू सी गए, सी टू बी गए, इनिशियल और फाइनल की बात होगी और किसी की बात नहीं होगी। अगर ध्यान से देखा जाए तो ये पाँच है, ये चार है, तो ये तीन होगा या नहीं होगा, ये बताओ आप मेरे को। ये तीन सेंटीमीटर होगा। इसमें एक चीज और पूछी जाती है भाई, कई बार वो ये पूछ लेता है what is the potential difference between A C, और बच्चे क्या करते हैं वो पांच यूज करके आंसर निकाल लेते हैं। पांच यूज करके आंसर नहीं आएगा भाई, आपका जो पोटेंशियल बी का है वही सी का पोटेंशियल है, ठीक है। तो आपको बी वाला ही पोटेंशियल यूज करना होता है, जो पोटेंशियल बी का वही किसका, सी का। तो सी का निकालने के लिए भी बी का ही डिस्टेंस यूज होगा, ठीक है, ये बात याद रखना भाई आप, ठीक है, क्योंकि एक्स में डिस्टेंस लेना आपको, ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस इसमें तो एक्स भी आ गया वाई भी आ गया। ध्यान दो आपका फॉर्मूला क्या है, आपका हो गया सर ई डी एक्स है, तो एक्स का डिस्टेंस लेना ना खाली, ये थोड़ी लेना, आप कोई भी डिस्टेंस थोड़ी ले लोगे, खाली एक्स का डिस्टेंस लेना। तो डी वी ए एक्स क्या होगा, आप ध्यान दें सभी, क्या होगा भाई, ए सी सॉरी ई की वैल्यू क्या है, पाँच गुणा दस की पावर पाँच, ए सी लेना है, ए से सी गए, सॉरी ए बी लेना हमें, तो ए बी निकालना है, ठीक है। तो वो तो बात समझा रहा था मैं, ए बी निकालना है, तो ए बी के लिए क्या होगा, पाँच गुणा दस की पावर पाँच गुणा तीन सेंटीमीटर, तो ये कितना आया, पंद्रह गुणा दस की पावर पाँच और दस की माइनस दो मीटर में करने के लिए, मीटर में करने के लिए, और कितना आ गया, पंद्रह इंटू दस की पावर तीन वोल्ट। ये डी वी ए बी आ चुका है आपका, जो बहुत सिंपल था। डी वी ए बी आ गया तो क्या वर्क नहीं निकाल दोगे, बिल्कुल निकाल दोगे। वर्क क्या आएगा आपका, हो गया सर पंद्रह गुणा दस की पावर तीन और into one point six into दस की पावर माइनस नाइनटीन। सोलह को पंद्रह से मल्टीप्लाई करोगे तो भाई ये आया तुम्हारा, अगर इसको मल्टीप्लाई करते हो तो दो सौ चालीस यानी ट्वेंटी फोर इंटू दस की पावर तीन घटा लो इसमें से, ठीक है, तीन घटाओगे तो कितना आ गया भाई आपका, आप इसको देखें, ये आ गया भाई हमारा माइनस सोलह जूल, ये वर्क हमारा आ चुका है, ठीक है। तो हमने इस सवाल को भी कर लिया भाई। एक आखिरी सवाल रह गया भाई, वो और करवा देता हूँ फटाफट तरीके से। इस तरीके से एक सवाल है भाई हमारा, ठीक है। वो कहता है ये पचास वोल्ट है, ये चालीस वोल्ट है, ये तीस वोल्ट है और ये बीस वोल्ट है। वो कहता है ए है पॉइंट, बी है पॉइंट, सी है पॉइंट। चलो ये आपके लिए छोड़ता हूँ।
पेपर में पूछा जाता है कि एट विच पॉइंट, एट आपके लिए छोटा भाई मैंने, आप कमेंट में लिखेंगे तो मैं इसको करवाऊंगा वरना नहीं करवाऊंगा, ठीक है। तो आ जाओ, देखो ये भी पता लग जाएगा मैं आप पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे, ठीक है, तो ये भी पता लग जाएगा। At which point electric field intensity is maximum, आप अपने आंसर कमेंट में लिखें किस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम होगी, ए पर, बी पर या सी पर, ठीक है। और कुछ आपको ये लगे, डाउट लगे कि नहीं आया सर, तो मैं इसको करवाऊंगा, आप अपने आंसर भी लिखेंगे तो भी मैं इसको करवाऊंगा। तो बड़ा अच्छा सवाल है, ए पर, बी पर या सी पर, किस पर आपसे पूछा गया है, किस पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी मैक्सिमम होगी। 50 वोल्ट, 40 वोल्ट, ये 30 वोल्ट है इस लाइन के लिए और इसके लिए 20 वोल्ट है। बेहतरीन सवाल है। तो इस वीडियो में ये कर लें दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में करवाता हूँ और मैं। Thank you very much, strength and honour.